धार जिले में नर्मदा नदी से रेत का अवैध उत्खनन बदस्तूर जारी है। नर्मदा नदी की सुरक्षा को लेकर कई वर्षों से राजनीति भी की जा रही है, लेकिन स्थिति ज्यों की त्यों बनी हुई है। इस वर्ष जिले में करीब 40 रेत खदानों को चिन्हित कर उन्हें नीलाम किया गया है ताकि अवैध रेत उत्खनन पर अंकुश लग सके। वर्तमान में गुजरात से बड़े पैमाने पर अवैध ओवरलोड रेत के डंपर और ट्राले प्रतिदिन जिले से निकल रहे हैं, लेकिन यदाकदा ही इन पर कार्रवाई की जा रही है, जो खनिज विभाग के साथ साथ पुलिस परिवहन विभाग पर भी सवालिया निशान खड़ा कर रहा है।
धर्मपुरी से लगाकर खलघाट वगैरह और कुकसी तक हमारे यहाँ लगातार कार्रवाई हम कर रहे हैं। हमारे यहाँ मतलब इंटीरियर में नर्मदा के किनारे के जो विलेजेस है वहाँ लोकल लोग जो होते हैं वो रेत भर कर लाते हैं और इकट्ठा करके वो बेचते हैं। वो ट्रैक्टर के माध्यम से ही बेचते हैं, ट्रक वगैरह तो नहीं चलते हैं। तो हमने मतलब वहाँ बहुत बार रास्ते को भी ब्लॉक किया, सब किया, लेकिन उसके बाद भी वो लोग मानते नहीं, क्योंकि लोकल लोग हैं वहीं रहते हैं और काफ़ी इंटीरियर में है। अपन अगर दिन में कार्रवाई करो तो रात में चले जाते हैं, रात में कार्रवाई करो तो दिन में कर लेते हैं। मतलब उनके लगातार लोग बने रहते हैं कि कौन आ रहा है, क्या आ रहा है। इसके बाद भी अभी हमने उनके अब दूसरा एक काम करना शुरू कर दिया है कि इनके जो स्टॉक है उनको हम जब्त कर रहे हैं।
मैं हर दूसरे तीसरे दिन अधिकारियों को अवगत करा रहा हूं। जैसे भी कोई व्यक्ति बोलता है कि रेत का यहाँ उत्खनन हो रहा है तो मैंने तुरंत अधिकारियों को सूचित करवाता हूँ। मेरे माध्यम से या मेरे जनप्रतिनिधि के माध्यम से बार बार शिकायत करने के बाद भी इस प्रकार की ये दिक्कतें आ रही है। मैं अभी माननीय नवीन कलेक्टर साहब आए, मैं उनसे भी बात करूंगा कि जहां पर रेत की जो खदानें अभी वर्तमान में हुई है, इन खदानों को चिन्हित किया जाए पटवारी जी के द्वारा, और जो भी ठेकेदार ने, जिस कंपनी ने ठेका लिया है वो उसी स्थान पर रेत निकाले, अन्य जगह उनको हम रेत नहीं निकालने देंगे।
धार से सुरेश तिवारी की रिपोर्ट।